यूपीएससी ने मान लीजिए कोट पूछ लिया ये जूलियस सीजर का, I had rather be first in a village than second at Rome. कई बार एक लाइन आपने सुनी होगी, गांव में फर्स्ट होना ज्यादा बढ़िया है बजाय के किसी भी सिटी में सेकंड होना। ऐसा क्यों बोला जाता है? आप एग्जाम्पल देखिए ए और बी का, दोनों डॉक्टर्स हैं। ए जो है वो किसी गांव के फर्स्ट डॉक्टर हैं, बी जो है सीनियर डॉक्टर हैं, वैसे ए से स्किल भी काफी बढ़िया है, कॉम्प्लेक्स इश्यूज सोल्व करते हैं, कॉम्प्लेक्स केसेस देखते हैं, लेकिन सिटी में काम करते हैं गांव के बजाय। तो ना ए की जो सेल्फ वर्थ होगी ना अपने आप में वो ज्यादा होगी। वो इसलिए क्योंकि गांव के वो पहले डॉक्टर हैं, गांव के लोग उन्हें काफी ज्यादा रिस्पेक्ट करेंगे। कई बार ऐसा होता है कि ऐसे लोगों की ईगो भी बढ़ जाती है क्योंकि मोनोपोली है, एकमात्र पर्सन है वो, बहुत सारे लोग उन पे डिपेंडेंट हैं, बहुत रिस्पेक्ट मिलती है। तो इस वजह से बहुत बार कॉम्प्लेसेंसी भी आ जाती है, ईगो बढ़ जाती है ऐसे लोगों की। वो कहते हैं ना छोटे कुआं का मेंढक, मतलब कुछ लोग आपने देखा होगा कि अपने छोटी सी दुनिया में जी रहे होते हैं जहां पे उनकी रिस्पेक्ट होती है, वो अपने आप को बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल मानते हैं। देखा होगा आपने जरूर ऐसा। बी जो बढ़िया डॉक्टर हैं, ज़्यादा स्किल्ड हैं, लेकिन शहर में काम करते हैं, शहर में उन जैसे और भी डॉक्टर्स हैं, तो लोगों के पास चूंकि अल्टरनेटिव्स हैं तो उतनी रिस्पेक्ट बी की नहीं है। देखो आमतौर पे ये तो मैंने चलो आपको डॉक्टर्स का एग्जांपल दे दिया, ब्यूरोक्रेट्स या फिर दूसरे सेंस में ये यूज किया जाता है। कई बार एक छोटे से शहर में कोई ऑफिसर होता है, वो बहुत ज़्यादा एरोगेंट होता है, कई बार आपने देखा होगा, लेकिन बल्कि सिटीज़ में जहाँ पे बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स काम करते हैं वहाँ पे कई बार ब्यूरोक्रेट्स बहुत ज़्यादा हम्बलनेस के साथ बात करते हैं, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेसेंट नहीं होते, जनता के हित में काम करने की कोशिश करते हैं। तो ये मतलब है इस कोट का। डेट आज की है 24 फरवरी 2024। तीन इश्यूज हम डिस्कस करेंगे डिटेल से। सबसे पहले Open Book Exams, आप भी अपने राय दीजिएगा। Open book exams CBSE pilot basis पे करवाने जा रही है। दूसरा, ट्रिकल डाउन अप्रोच तो फेल हो गई हमारे देश की इकोनॉमी में, एक अलग अल्टरनेटिव राइटर प्रेजेंट करते हैं क्या होना चाहिए, तो हम जानेंगे क्या है। थोड़ी सी इनकी जो सजेशंस हैं ज़्यादा आइडियल है, प्रैक्टिकल नहीं है, फिर भी हम समझेंगे। तीसरे नंबर पे एक एग्जाम, एक आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे बिजनेस स्टैंडर्ड का, बायजू का डाउनफॉल, Corporate Governance, इन सब इश्यूज से संबंधित। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आज के डिस्कशन में first important article open book exam से संबंधित है। और देखो सिलेबस की बात करें तो सिलेबस के जीएस पेपर 2 के इस टॉपिक से आप आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो।
Open Book Exam क्या होता है? Open Book Exams में ना स्टूडेंट्स को इजाजत दी जाती है कि भैया आप बुक्स ओपन करना चाहते हो तो कर लीजिए, मतलब आपको डेफिनेशन देखनी है, डेटा देखना है, फॉर्मूला देखना है, तो आपको इजाजत है, आप अपनी मर्जी की बुक्स लेके आइए और उसमें से फॉर्मूला वगैरह देख लीजिए। Open Book Exam में ना एनालिसिस, एनालिटिकल क्वालिटी पे ज्यादा फोकस होता है कि बच्चा नॉलेज के आधार पे सोच पाता है क्या नहीं पाता है, एनालिसिस कर पाता है नहीं कर पाता है, जो नॉलेज है बुक में उस नॉलेज का रियल टाइम सिचुएशन में इस्तेमाल कर पाता है या नहीं कर पाता है, ये सब चीजें चेक की जाती है Open Book Exam में। कंटेक्स्ट देखो ये है, मतलब ये एग्जाम न्यूज में इसलिए आए हैं क्योंकि सीबीआई ने एक प्रपोजल दिया है। सीबीआई ने बोला है हम Open Book Exam को कंडक्ट करवाएँ स्कूल बच्चों के लिए पूरे देश में, उससे बच-, उससे पहले ना हमें एक पायलट स्टडी करनी है कि कुछ गड़बड़ ना हो जाए, मतलब कुछ ही बच्चों पर इसे ट्राई करके देखना है ताकि जो लर्निंग्स है उसके हिसाब से फैसला लिया जाए। तो नाइन्थ और टेंथ क्लास के जो स्टूडेंट्स हैं ना, सिलेक्टेड स्कूल्स में उनके इंग्लिश, मैथमेटिक्स और साइंस के जो एग्जाम्स हैं वो ओपन बुक से होंगे। और प्लस वन प्लस टू के कुछ बच्चे सिलेक्टेड स्कूल्स में उनके एग्जाम इंग्लिश, मैथमेटिक्स और बायोलॉजी, इन तीन सब्जेक्ट्स के ओपन बुक से होंगे। और देखो पिछले साल जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क रिलीज किया गया था ना, उसी फ्रेमवर्क के अकॉर्डिंग अब सीबीएसई ने यह प्रपोज किया है कि बच्चों के जो टेस्ट है ना वो कॉम्पिटेंसी बेस्ड होने चाहिए, मतलब कॉम्पिटेंसी चेक करें ऐसे एग्जाम होने चाहिए, ना कि बच्चे की रट्टा मारने की जो क्षमता है वो चेक किया जाए एग्जाम्स के थ्रू। देखो ऐसा नहीं है कि ये ऑल टुगेदर एक नया प्रपोजल है, इससे पहले भी हमारे देश में ना Open Book Exams जो हैं वो ट्राई किए जा चुके हैं। जैसे 2014 में सीबीएसई ने open text based assessment introduce किया था ताकि बच्चों के ऊपर जो स्ट्रेस आ जाता है एग्जाम से पहले चीजों को याद करने का, उस स्ट्रेस से बच्चों को निजात दिलाई जा सके। ये जो ओपन टेक्स्ट बेस्ड असेसमेंट था ना, ये इंट्रोड्यूस किया गया था क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए Hindi, English, mathematics, science and social science में। और क्लास इलेवेंथ के भी फाइनल एग्जामिनेशन में कुछ सब्जेक्ट्स जैसे इकोनॉमिक्स, बायोलॉजी और ज्योग्राफी के लिए ये जो असेसमेंट था ना ओपन टेक्स्ट वाला, ये इंट्रोड्यूस करके देखा गया था। इस असेसमेंट में एग्जाम से चार महीने पहले बच्चों को जो मटेरियल दिया गया था ना, वो मटेरियल लाने की इजाजत दी गई थी। लेकिन ना तीन चार साल तो सीबीएसई ने ये ट्राई करके देखा, लेकिन उसके बाद 2017-18 के एकेडमिक ईयर से सीबीएसई ने इसे डिसकंटिन्यू कर दिया, क्योंकि ना सीबीआई को ये लगा कि हम ना बच्चों में क्रिटिकल जो एबिलिटीज है ना वो कल्टीवेट नहीं कर पा रहे हैं इस प्रकार के असेसमेंट के थ्रू।
देखो, हायर एजुकेशन में तो Open Book Exam काफी कॉमन है और 2019 के बाद से ही जब All India Council for Technical Education जो इंजीनियरिंग कॉलेजेस को रेगुलेट करती है ना बॉडी, इसने इंजीनियरिंग कॉलेजेस में Open Book Exams को अलाउ कर दिया था एक एडवाइजरी बॉडी की रिकमेंडेशंस के आधार पे। उसके बाद तो दिल्ली यूनिवर्सिटी, जामिया मिलिया, जवाहरलाल नेहरू, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, आईआईटी दिल्ली, आईआईटी इंदौर, आईआईटी बॉम्बे, इन सबने Open Book Exams को कंडक्ट किया है। अभी हाल फिलहाल में केरला के higher education exam reform commission ने रिकमेंड किया कि एग्जाम जो होने चाहिए, खास करके इंटरनल और प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन, ये तो देखो ओपन बुक फॉर्मेट में ही होने चाहिए। तो ये सब एग्जाम्पल्स हमें क्या बताते हैं कि हमारे देश में Open Book Exam का कंसेप्ट, ये प्रपोजल उतना भी नया नहीं है जितना हमें लग रहा है। पहले मैं आपको फायदे बता देता हूं। Open Book Exam अगर होते हैं तो क्या-क्या फायदे होंगे। सबसे पहली चीज देखो, हम ना चीजों को याद करते हैं, जैसे यूपीएससी में भी हम बहुत सारे फैक्ट्स का रट्टा मारते हैं, डेफिनेशंस याद करते हैं ताकि ज्यों की त्यों मेंस में लिख सकें, वहां पे सोचने का टाइम बहुत कम होता है। तो ना चीजें जो हम याद करते हैं ना, अब ह्यूमन बीइंग की मेमोरी तो देखो लिमिटेड है, आज हमने याद की कल हम भूल जाएंगे। यूपीएससी में हम दो महीने पहले जो याद करते हैं बार बार रिवाइज ना करें तो भूल जाएंगे। तो सिविल सर्वेंट बन के जब हम सिलेक्ट होंगे तब भी हम डेफिनेशन फिर से ही सर्च मारेंगे अगर हमें जरूरत पड़ी तो। मतलब आज जो हम नॉलेज गेन कर रहे हैं, कल को ऑफिसर बन गए तो भी हम ना फिर से सर्च मारेंगे, ये चीजें हम भूल जाते हैं, याद नहीं रहती है। तो जब देखो कोई चीज याद रहती ही नहीं है तो उसको चेक करने का फायदा क्या? स्कूल में हमने इतनी सारी चीजें याद की, आज हमें कुछ भी याद नहीं है, समझे? तो मतलब हमें भूलना ही है, तो फिर याद करने की क्षमता को चेक करने का फायदा क्या? जो रट्टा मार सकता है उसको बढ़िया मार्क्स, जो नहीं मार सकता है उसको घटिया मार्क्स, ये चीज सही नहीं है। तो ये पहला आर्ग्यूमेंट है। अब दूसरा आर्ग्यूमेंट देखो, एजुकेशन का मतलब ये होना चाहिए कि बच्चों में ना कैपेबिलिटी डेवलप करना, ताकि जो चीज उसे सिखाई जा रही है वो रियल टाइम बेसिस पे यानी रियल लाइफ में उन चीजों को कैसे इंप्लीमेंट करेगा, कैसे अप्लाई करेगा उस नॉलेज को, इस चीज पे फोकस होना चाहिए। और ये चीज कैसे लाई जा सकती है? Open Book Exams की सहायता से, जहां पे देखो वो बेसिक इंफॉर्मेशन, बेसिक नॉलेज उसे दी जाए, लेकिन वो कैसे उस नॉलेज को अप्लाई करेगा इस चीज को चेक किया जाए, और वो कैसे हो सकता है Open Book Exams के थ्रू। और वैसे एक चीज और आपको बताता हूं, वो चीज ये है कि जब देखो हम फैक्ट्स को हमें याद रखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और हम प्रैक्टिकल के थ्रू उसे करते हैं ना, नॉलेज को अप्लाई करके उसे करते हैं तो बल्कि चीजें ज्यादा समय तक हमें याद रहती हैं, बजाय उनको हम सीधा रट्टा मारें। अगर उन्हीं चीजों को हम प्रैक्टिकल के थ्रू करें ना तो वो चीजें हमें लंबे समय तक याद रहती हैं। रियल लाइफ में उसे अप्लाई करें तो वो हमें लंबे समय तक याद रहती हैं। इससे पहले कि हम Open Book Exams के विरोध में आर्ग्यूमेंट डिस्कस करें, थोड़ा सा और इंफॉर्मेशन है इस आर्टिकल के थ्रू। सीबीएसई का जो ये प्रपोजल है ना ओपन बुक असेसमेंट वाला, ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 से भी अलाइन करता है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 भी बोलती है कि ना हमारे एजुकेशन सिस्टम में रोट मेमोराइजेशन यानी रट्टाफिकेशन पे ज्यादा फोकस है, इसे रिप्लेस करके आप कॉम्पिटेंस, कॉम्पिटेंसी बेस्ड लर्निंग लेके आओ। जैसे देखो स्टूडेंट को आप फोटोसिंथेसिस आपको सिखाना है तो प्रैक्टिकली उसे सिखाओ कि कैसे प्लांट्स को सनलाइट चाहिए, किन किन चीजों की सहायता से प्लांट्स अपना भोजन बनाते हैं, खाना बनाते हैं, वो उसे प्रैक्टिकल सिखाओ। देखो जब बच्चों को बहुत सारी चीजें याद करनी पड़ती है ना, रट्टा मारना पड़ता है, तो उस पे ना अननेसेसरी स्ट्रेस और एंजाइटी आती है। इसका एग्जाम्पल तो देखो सिविल सर्विसेज के एस्पायरेंट्स में भी देखने को मिलता है। एग्जाम से पहले आपको भी देखो ऐसा लगेगा कभी-कभी, यार कुछ याद नहीं आ रहा है, सब भूल गए हैं, इतना कुछ याद किया है लेकिन कुछ भी याद नहीं आ रहा है। इस चीज से ना टेंशन होने लगती है, एंजाइटी होने लगती है, प्रेशर आने लगता है कि मुझे कुछ भी याद नहीं आ रहा है। बात यह है कायदे से यूपीएससी को भी ना लर्निंग आउटकम पे फोकस करना चाहिए कि बच्चे में कितनी एनालिटिकल स्किल्स हैं, लेकिन बहुत बार यूपीएससी भी देखो बहुत फैक्चुअल क्वेश्चंस पूछ लेती है, बहुत ही रैंडम क्वेश्चन। जीएसटी इनमें से कौन से प्रोडक्ट पे लगता है, कौन से पे नहीं लगता है। अब देखो सैकड़ों प्रोडक्ट्स हैं, सैकड़ों प्रोडक्ट्स में आप सारे याद थोड़ी ना रखोगे किस पे जीएसटी लगता है किस पे नहीं लगता है, लेकिन पूछ लेती है यूपीएससी कई बार। अब बोलने वाले लोग बोल सकते हैं कि यूपीएससी ये टेस्ट करना चाहती है कि कौन से क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करते हो कौन सा नहीं करते हो, लेकिन वो इलॉजिकल थिंग है। यूपीएससी के डिफेंस में ये आर्गुमेंट देना कि वो क्वेश्चन छोड़ने वाला था इसलिए यूपीएससी ने डाला कि कुछ बच्चे टाइम वेस्ट कर दें इस पे। पॉइंट आप समझ गए ना। अगर देखो Open Book Exam होगा तो बच्चों को ना कम स्ट्रेस होगा, लास्ट मोमेंट पे चीजों को रट्टा मारने की टेंडेंसी नहीं होगी और उन्हें पता है पूरा साल जो सीखा है, प्रैक्टिकल किया है, वही काम आएगा एग्जाम में, तो ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, तो बच्चों को फायदा होगा। लेकिन ना इसके विरोध में भी काफ़ी सारे आर्गुमेंट्स दिए जाते हैं। सबसे पहला आर्गुमेंट तो देखो ये है Open Book Exam के अगेंस्ट कि टीचर्स के लिए क्वेश्चन बनाना ही डिफिकल्ट रहेगा, टीचर्स को मेहनत करनी पड़ेगी क्वेश्चन बनाने में, जो कि ना हर जगह पे ये इंश्योर करना कि क्वेश्चन भी लर्निंग आउटकम चेक करने वाले हों और एनालिटिकल स्किल्स चेक करने वाले हों। कैसे इंश्योर किया जाएगा कि हर जगह टीचर्स ऐसे क्वेश्चन पूछें? अदरवाइज तो देखो हमारे देश में ये गड़बड़ी हो सकती है, Open Book Exam तो आ गए, टीचर क्वेश्चन बनाने में मेहनत नहीं कर रहे हैं और टीचर सिंपल क्वेश्चन ही डाल रहे हैं पेपर में और बच्चों को बुक भी दे दी, फिर तो आपको पता है <laughs> क्या होगा, 100 में से 100 मार्क्स, 80 मार्क्स सबके, 90 मार्क्स, क्योंकि क्वेश्चन आपने बिल्कुल सिंपल सेट कर दिए जो बुक्स में से आसानी से जिनका आंसर दिया जा सकता है।
नेक्स्ट नुकसान देखो ये होगा, बच्चे ना ओवर डिपेंडेंस हो जाएंगे बुक्स के ऊपर, वो पढ़ना ही छोड़ देंगे, उन्हें लगेगा यार बुक तो मिलेगी एग्जाम में और वहां से फिर फाइंड आउट करके आंसर्स दे देंगे। पढ़ाई को बहुत ज़्यादा लाइटली लेने, लेने लगेंगे बच्चे, क्योंकि उनको लगेगा कि बुक्स खोल के एग्जाम है तो इतना सीरियस एग्जाम नहीं है। समझ गए? तीसरे नंबर पे यह आर्गुमेंट दिया तो जाता है, लेकिन इसे तो एड्रेस किया जा सकता है कि ना सभी बच्चों के पास में इक्वल एक्सेस नहीं होगी बुक्स की। अब कुछ बच्चे जो महंगी बुक्स को अफोर्ड कर पाते हैं वो देखो महंगी से महंगी बुक लेके आएंगे एग्जाम में, और कुछ बच्चे नहीं ला पाएंगे, वो, वो गरीब परिवारों से संबंध रखते हैं। हालांकि इसे एड्रेस किया जा सकता है कि ना ये चीज़ कंपलसरी कर दी जाए कि सिर्फ यही बुक लाने की इजाज़त है, तो सभी बच्चों के पास में सेम बुक हो। फिर लास्ट में देखो ये बोला जाता है कि ना Open Book Exams करवाने से पहले ना आप पूरा साल बच्चों को वैसा पढ़ाओ भी सही, ऐसा ना हो जाए कि बच्चों को पढ़ाया तो आपने पुराने तरीके से रट्टा वाला ही, मतलब स्कूल्स में इस प्रकार से आपने पढ़ाया ही नहीं कि बच्चों में एनालिटिकल स्किल्स डेवलप हो, तो फिर एग्जाम अगर उस स्किल को टेस्ट करने के लिए लिए जाएंगे तो ऐसा ना हो कि बच्चा बेचारा फेल हो जाए, जो चीज उसे सिखाई नहीं गई उसे टेस्ट किया जा रहा है Open Book Exams में। देखो कई बार आपने भी नोटिस किया होगा कि ना टीचर्स कैसे पढ़ाते हैं। टीचर्स ना ऐसे पढ़ाते हैं कि क्लास में आके किसी बच्चे को बोल देते हैं कि आप पढ़िए, आप पढ़िए, मतलब एक बच्चा ना रीड करना स्टार्ट करता है चैप्टर से, फिर दूसरे बच्चे की बारी आती है, पांच मिनट तक वो बच्चा पढ़ता है खड़ा होके, फिर दूसरा बच्चा वो बैठ जाता है, दूसरा बच्चा फिर चैप्टर में आगे वाला जो पैराग्राफ है वो पढ़ना स्टार्ट करता है। तो इस प्रकार से पूरा चैप्टर टीचर के द्वारा पढ़ा दिया जाता है। और कई बार टीचर की तरफ से ना एफर्ट्स नहीं देखने को मिलते पढ़ाने में, मतलब सारे स्कूल्स में नहीं होता, मैं यूं नहीं कह रहा हूं, लेकिन पॉइंट आप समझ गए होंगे कि Open Book Exam से आप कॉम्पिटेंसी चेक कर रहे हो तो उस प्रकार की चीजें आप पढ़ाओ भी सही, उस प्रकार के ढंग से आप पूरा साल पढ़ाओ भी सही। तो वैसे आप बताइए कमेंट बॉक्स में आपको क्या लगता है कि Open Book Exam होने चाहिए या फिर नहीं होने चाहिए। चलते हैं आगे। इसके बाद देखो अगला जो आर्टिकल है वो इकोनॉमी से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। अरुण मेहरा के द्वारा यह आर्टिकल लिखा गया है। पहले प्लानिंग कमीशन जो हुआ करता था ना, उसके ये मेंबर थे। आर्टिकल देखो वैसे तो ठीक है, लेकिन थोड़ा सा आइडियल ज्यादा है, प्रैक्टिकल कम है। कैसे? शुरुआत में ये बोलते हैं कि भारतीय इकोनॉमी की हालत अभी ठीक नहीं है, मतलब जीडीपी का साइज बड़ा है, बट जीडीपी के साइज से ज्यादा जीडीपी की शेप मैटर करती है।
ग्रोथ रेट तो देखो यूपीए के ईयर्स में भी हुई थी और बीजेपी के सालों में भी हुई है, बट इनइक्वालिटीज देश में काफी बढ़ गई हैं। जीडीपी जो ग्रो हुई है किसकी वजह से ग्रो हुई है? अमीर और ज्यादा अमीर हुआ है और गरीब गरीब हुआ है, अमीर गरीब के बीच में खाई बढ़ी है। जॉबलेस ग्रोथ जो हम हमेशा बात करते हैं कि देश की इकोनॉमी की ग्रोथ रेट तो इंक्रीज हुई है, फायदा गरीब लोगों को नहीं हुआ है, उनका इनकम लेवल बढ़ना चाहिए था जो कि नहीं बढ़ा है। सरकार का शुरुआत में ना फोकस इस चीज पे था एलपीजी रिफॉर्म्स के बाद से ही, कैसे ना कैसे करके जीडीपी का साइज इंक्रीज करो। मतलब जैसे आपको एग्जांपल देता हूं, फोकस ये था, जैसे ये केक है, सरकार का ये फोकस था कि केक का ना साइज इंक्रीज करो, बांट तो आपस में लेंगी देश की जनता, किसको कितना मिलेगा। साइज तो इंक्रीज हुआ केक का, पहले इतना था तो इतना हो गया, बट ना दिक्कत ये हुई कि ज्यादातर जो केक है ना वो अमीर लोगों को ही मिला और गरीब लोगों में केक का बहुत थोड़ा हिस्सा मिला। ये मैंने आपको बिल्कुल सिंपल एग्जांपल से बताया, लेकिन इस अप्रोच का नाम है ट्रिकल डाउन। ट्रिकल डाउन में क्या होता है कि जीडीपी का साइज बढ़ता है तो, तो बाद में ना धीरे धीरे उसका फायदा गरीब लोगों को भी होता है। जैसे ये अमीर लोग हैं ऊपर, हमारे देश में अंबानी अदानी है, ये अमीर लोग हैं, तो इनको फायदा होगा तो धीरे धीरे फायदा गरीब लोगों को भी होता जाएगा, क्योंकि ग्रोथ जो है वो ट्रिकल डाउन कर जाएगी। लेकिन हमारे देश में ऐसा नहीं हुआ। फिर राइटर एक बात बोलते हैं कि ना अभी इंडिया ना एक, एक प्रकार के क्लाइमेट क्राइसिस से गुजर रहा है। क्लाइमेट क्राइसिस पूरे वर्ल्ड में है वैसे तो, लेकिन डायलमा इंडिया जैसे देशों में ज़्यादा है, क्योंकि ना वर्ल्ड में ये नैरेटिव चला है कि Fossil Fuels का जो यूज़ है ना वो बंद कर दिया जाए पूरी तरह से। लेकिन आपको एक चीज़ बताता हूँ, Fossil Fuels आज के समय में हमारे ज़िंदगी में कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है। चार फाउंडेशन के जो मटेरियल हैं वहाँ पे Fossil Fuels का इस्तेमाल होता है प्रोडक्शन में। जैसे देखो सबसे पहले स्टील है, दूसरे नंबर पे कंक्रीट है, तीसरे नंबर पे प्लास्टिक है, चौथे नंबर पे फूड है। स्टील और कंक्रीट रिक्वायर्ड है बिल्डिंग्स बनाने के लिए, रोड्स बनाने के लिए, ब्रिजेस बनाने के लिए, जो आज के समय में देखो ट्रांसपोर्टेशन की बेसिक नीड है, हैबिटेशन की बेसिक नीड है। स्टील जो है वो देखो ज़्यादातर मशीनरी की ना बैकबोन है, जो भी मशीन्स बनती हैं आपने देखा होगा स्टील से बनती हैं। फिर प्लास्टिक का इस्तेमाल कहाँ पे होता है? प्लास्टिक का इस्तेमाल होता है, देखो कोई चीज़ हम ट्रांसपोर्ट करते हैं, थैली में रह के ट्रांसपोर्ट करते हैं, थैली में बंद करके, और खाना पैक करते हैं वो भी प्लास्टिक की सहायता से पैक करते हैं। और सबसे लास्ट में फूड, फूड मतलब जैसे देखो फर्टिलाइजर्स वगैरह का इस्तेमाल होता है एग्रीकल्चर में, फर्टिलाइजर्स की मैन्युफैक्चरिंग में Fossil Fuels का इस्तेमाल होता है। तो मॉडर्न सिविलाइजेशन में चार फाउंडेशनल मटेरियल को प्रोड्यूस करने में Fossil Fuels का इस्तेमाल होता है मॉडर्न सिविलाइजेशन में। कौन कौन से हैं? Steel, concrete, plastic and food. अगर हमें Fossil Fuels को रिप्लेस करना है ना, तो देखो, जिस प्रकार से इंसान रहता है ना, रहने का तरीका ही चेंज करना पड़ेगा, रहने का तरीका ही चेंज करना पड़ेगा। क्या ये पॉसिबल है? एक बार देखिए, सुनिए, फिर आप बताइए कमेंट बॉक्स में कि पॉसिबल है या नहीं है। राइटर कहते हैं देखो, हमारी सरकार भी ना वेस्टर्न कंट्रीज की तरह सोचती है कि किसी भी देश की इकोनॉमी ना तीन स्टेजेस से होकर गुजरती है। सबसे पहले एग्रीकल्चर, फिर मैन्युफैक्चरिंग और फिर सर्विसेज। और सरकार की स्ट्रेटेजी भी इसी प्रकार से है कि जैसे जैसे जनता जो है वो ज़्यादा शहरों की तरफ जाएगी, जनता ज़्यादा एग्रीकल्चर को छोड़ेगी, तो इसका मतलब देश ग्रो कर रहा है, देश डेवलप कर रहा है। राइटर कहते हैं बट देखो हमारे देश में ना अलग टाइप की स्ट्रेंथ है हमारे पास में, हमें वेस्टर्न कंट्रीज की थ्योरी पे नहीं सोचना चाहिए, उस थ्योरी को नहीं अपनाना चाहिए। गांव हमारी स्ट्रेंथ है, एग्रीकल्चर हमारी स्ट्रेंथ है, तो ये एक चीज है। और दूसरी चीज वो कि Fossil Fuels के यूज को कैसे खत्म किया जाए। तो दोनों चीजों को आप मिक्स करिए। राइटर अपनी तरफ से सजेशंस देते हैं कि हमें गांधीयन वे में सोचना चाहिए। गांधी ने क्या बोला था? विलेज अपने आप में सेल्फ सफिशिएंट होने चाहिए। गांधी ने बोला था ना कि एक विलेज को जो चाहिए सब कुछ विलेज में ही प्रोड्यूस हो। देखो बेशक पूरी तरह से आज के समय में यह मुमकिन नहीं है, लेकिन ऐसा तो हम कर सकते हैं ना कि जो सप्लाई चेन्स हैं वो छोटी से छोटी हों। मतलब एक गांव को कोई सामान चाहिए तो आसपास के किसी गांव से मिल जाए, मतलब ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट कम से कम आए, इस प्रकार की इकोनॉमी होनी चाहिए कि दूर दराज के एरिया से चीजें मंगानी ना पड़े। जो चीज आपको चाहिए, गांव के लोगों को चाहिए, वो या तो उसी गांव में मिल जाए प्रोड्यूस होके, या फिर आसपास के किसी गांव से मिल जाए। अगर देखो ऐसा होगा, सप्लाई चेन्स छोटी होगी तो ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट कम से कम आएगी। ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट कम से कम आएगी तो Fossil Fuels का कम से कम इस्तेमाल होगा। होगा या नहीं होगा? होगा। तो राइटर ने पहला पॉइंट दे दिया। फिर वो बोलते हैं Fossil Fuels का इस्तेमाल किसमें होता था? फूड में, क्योंकि एग्रीकल्चर में फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल काफी ज्यादा होता है और फर्टिलाइजर्स की मैन्युफैक्चरिंग में Fossil Fuels का इस्तेमाल होता है, जैसे कोल है, पेट्रोलियम है, ये सब चीजें। तो राइटर कहते हैं आप ना जीरो बजट वाली फार्मिंग कीजिए, नेचुरल एग्रीकल्चर, नेचुरल फार्मिंग, उसमें फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल होता ही नहीं। फर्टिलाइजर का इस्तेमाल नहीं होगा तो Fossil Fuels का यूज खत्म हो जाएगा। तो ये दूसरा पॉइंट देते हैं राइटर। फिर तीसरा पॉइंट देते हैं कि आप ना रिन्यूएबल एनर्जी पे ज्यादा से ज्यादा फोकस करो, क्योंकि मशीन तो फिर भी चाहिएगी मॉडर्न सिविलाइजेशन में, लेकिन वो मशीन्स चले रिन्यूएबल एनर्जी की सहायता से, ऐसा राइटर प्रपोज करते हैं। तो लास्ट में राइटर ये बोलते हैं आप ये तीन चार चीजें अपनाओगे ना तो दोनों काम पूरे हो जाएंगे।
एक तो गांव लेवल पे डेवलपमेंट आएगा और शहर की जो सरकार की सोच है कि शहरों से, गांव से लोगों को शहर में ले जाना है, अर्बनाइजेशन जितना ज़्यादा होगा उतना इकोनॉमी ग्रो करेगी। लेकिन ये जो मॉडल है ना जिसमें विलेजेस को सेल्फ सफिशिएंट बनाना है, नेचुरल फार्मिंग पे फोकस है, सप्लाई चेन्स छोटी से छोटी होनी चाहिए, गांव में ही सब कुछ मिल जाए, इससे ना गांव लेवल पे भी इनकम जनरेट होगी, गांव लेवल पे भी इकोनॉमी बूस्ट होगी। तो ना वो जो वेस्टर्न कंट्रीज का मॉडल है ना कि सर्विस सेक्टर आप ग्रो करोगे तभी फायदा होगा, हमारे देश में जनसंख्या ज़्यादा है, मास मासिस में एम्प्लॉयमेंट चाहिए, तो इन तीन चार पॉइंट से वो दोनों चीज़ें हम इंश्योर कर सकते हैं। गांव के लेवल पे डेवलपमेंट भी ला सकते हैं, रोजगार प्रोवाइड कर सकते हैं, और Fossil Fuels को ख़त्म करने का जो डायलमा है, जो प्रेशर है इंडिया के ऊपर, वो भी हम झेल सकते हैं Fossil Fuels के यूज़ को रिमूव करके। तो ये राइटर का आर्टिकल है, मतलब थोड़ा सा आइडियल ज़्यादा है। आपको क्या था, कैसा लगे राइटर के पॉइंट्स, आप कमेंट बॉक्स में नीचे बता सकते हो। अब हम चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो बिजनेस स्टैंडर्ड से है। आर्टिकल देखो Corporate Governance और एजुकेशन पे फोकस करते हैं। बायजू की ये केस स्टडी है, लेकिन points education and Corporate Governance से संबंधित भी हैं। देखो बायजू कंपनी की ना वैल्यूएशन यानी मार्केट वैल्यू एक समय में 22 बिलियन डॉलर्स की थी बस, बट अब घट के ये 200 मिलियन डॉलर्स के आसपास आ गई है, 225 से 250 मिलियन डॉलर्स के बीच में। बायजू की इस हालत के लिए कौन जिम्मेदार है? राइटर कुछ पॉइंट्स देते हैं, जैसे फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज। जैसे देखो फाइनेंशियल ईयर 2022 का जो रिजल्ट है बायजू ने प्रेजेंट ही नहीं किया, बहुत लेट प्रेजेंट किया। बाद में पता लगा कि फाइनेंशियल ईयर 2022 में कंपनी को आठ हज़ार दो सौ पैंतालीस, eight two four five crore का लॉस हुआ है, और उससे पहले 2021 में लॉस हुआ था 2298 करोड़ का। आज सुबह मैंने खबर पढ़ी कि कुछ लोग ना बायजू के ऑफिस से टीवी निकाल रहे हैं क्योंकि बायजू जो है रिफंड नहीं दे पाया है बच्चे को, इसलिए टीवी निकाल लिया। ये देखो हमारे देश के लिए अच्छी चीज़ नहीं है, मतलब दुखद खबर है। किसी भी कंपनी का फेल होना, चाहे वो बायजू हो या कोई भी कंपनी हो, कितने हज़ारों लोगों का रोजगार जाता है, देश की इकोनॉमी को भी नुकसान पहुंचता है, इन्वेस्टर्स फिर पैसा इन्वेस्ट नहीं करते। राइटर कुछ पॉइंट्स देते हैं कि बायजू की ऐसी हालत क्यों हुई। जैसे देखो इन्होंने ना बहुत ज़्यादा फोकस किया एडवर्टाइजमेंट पे, ब्रांडिंग पे, जैसे आईपीएल को स्पॉन्सर किया, फुटबॉल वर्ल्ड कप में भी स्पॉन्सरशिप ली, लेकिन एजुकेशनल कंपनी थी तो एजुकेशन में इनोवेशन लाने पे फोकस होना चाहिए था। कोई भी जो कंपनी होती है ना उसमें एक स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम ये होती है कि वो ना नंबर्स के पीछे भागती है, जैसे सेल्स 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 टारगेट।
क्योंकि ना दिखाना होता है कि इतना रेवेन्यू जनरेट हुआ है। इन्वेस्टर्स जो हैं, जिन्होंने पैसा लगाया है कंपनी में, वो प्रेशर डालते हैं कंपनी के फाउंडर्स पर कि आप ना ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करो ताकि आपकी वैल्यूएशन और ज़्यादा इंक्रीज हो, ताकि इन्वेस्टर्स जिन्होंने ना पैसा लगाया है कंपनी में वैल्यूएशन इंक्रीज होगी तो उनकी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू भी तो बढ़ जाएगी ना, मतलब उनको प्रॉफिट होगा। कई बार ऐसा होता है कि फाउंडर ये आरोप लगाते हैं कि इन्वेस्टर्स हमें काम नहीं करने देते, बहुत ज़्यादा इंटरफेयर करते हैं। तो जब तक जिन्होंने पैसा लगाया है कंपनी में और जो कंपनी के फाउंडर हैं, दोनों के बीच में अलाइनमेंट नहीं होती ना, आइडियाज़ नहीं मिलते, तो कंपनी में फिर ये सब सिचुएशन पैदा होती है जो आज बायजू में हम देख रहे हैं। और बात बायजू की नहीं है, Corporate Governance खराब हुई, आप और एग्जांपल लीजिए, पेटीएम पर आरोप लगते हैं। अब देखो पेटीएम है, बायजू है, ऐसा तो है नहीं कि इनकी हालत खराब हो गई एक दिन में। अब बाकायदा Corporate Governance में ना कंपनी का बोर्ड होता है, बोर्ड में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स होते हैं, ये देखने के लिए कि कंपनी में कुछ भी गलत ना हो, फाउंडर अपनी मनमानी ना करे, मतलब जिन्होंने कंपनी को इस्टाब्लिश किया है वो अपनी मनमानी ना करें और ट्रांसपेरेंसी के साथ कंपनी को चलाएं। लेकिन बायजू का गलत हरकतें इतने समय तक चलती रहीं, पेटीएम की भी चलती रहीं, भारत पे की भी चलती रहीं, कहीं ना कहीं ये बताता है कि हमारे देश में Corporate Governance वीक है। बोर्ड जिसका काम होता है देख रेख कम करना कंपनी कैसे चल रही है, बोर्ड अपना काम ठीक से नहीं कर पाया है, तभी तो आज ये हालत पे आ गए बायजू और पेटीएम। अगर देखो बायजू में Corporate Governance अच्छी होती ना तो फाउंडर्स की अकाउंटेबिलिटी फिक्स होती, रिस्पॉन्सिबल मार्केटिंग होती, स्टूडेंट्स के एक्सपीरियंस पे फोकस होता, स्टूडेंट के एक्सपीरियंस पे फोकस नहीं हुआ। इसके अलावा बोर्ड अगर कंपनी का स्ट्रोंग होता तो जुडिशियस इन्वेस्टमेंट बायजू करता। बायजू ने बहुत सारी कंपनीज को परचेज किया लेकिन इन्वेस्टमेंट सफल नहीं हुई, और जिन कंपनीज को एक्वायर किया वो भी लॉस में, बायजू भी लॉस में, तो लॉस और ज़्यादा बढ़ता गया। लेकिन देखो एक चीज़ मैं आपको बोलूँगा, जब किसी का बुरा समय आता है ना, जैसे बायजू का है, पेटीएम का मान लो, या फिर एमबीए चाय वाला का भी आया था, तो उस समय ना जिसका बुरा समय होता है उसके बारे में ना बहुत सारे वीडियोस बनने स्टार्ट हो जाते हैं, बहुत सारे आर्टिकल्स छपने स्टार्ट हो जाते हैं, बहुत कुछ होता है जिससे जिसका बुरा समय आया ना, इन सब चीज़ों की वजह से उसका बुरा समय और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि जाहिर तौर पे नेगेटिविटी और ज़्यादा बढ़ जाती है। उसके साथ में जिसका बुरा समय आया है, इस केस में बायजू, नेगेटिविटी और ज़्यादा बढ़ती है, तो उसका फिर कोर्स कौन ही लेगा, उसका प्रोडक्ट कौन ही परचेज करेगा, तो वो कंपनी और ज़्यादा डूब जाती है। मतलब ये वैसे ही मुझे लगा थोड़ा सा इमोशनल सी बात है, लेकिन ऐसा होता है, गिरते को और गिरा देते हैं, जिसका समय आता है उसको और ज़्यादा चढ़ा देते हैं लोग। ये आमतौर पे टेंडेंसी रहती है, जैसे वो कहावत है ना, चढ़ते सूरज को हर कोई सलाम करता है, जिसका अच्छा समय आता है उसकी सब हर जगह तारीफ करते हैं, और जिसका बुरा समय आता है हर कोई इसको क्रिटिसाइज़ करने लग जाता है।
खैर, इस आर्टिकल में कुछ पॉइंट्स हमने समझे, उनको हम Corporate Governance पे क्वेश्चन यूपीएससी पूछे तो हम यूज कर सकते हैं, एथिक्स में भी यूज कर सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। लास्ट में क्वेश्चंस देख लीजिए, क्वेश्चन देख लीजिए जो आज आपको अटेम्प्ट करना है। देखो, एक ही क्वेश्चन आज आपको अटेम्प्ट करना है Open Book Exam से संबंधित, और प्री का एक क्वेश्चन कंसेप्चुअल क्वेश्चन है जो आप, जिसका आंसर आपको देना है। Trickle down theory ignores the impact of economic growth on which of the following. इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। ट्रिकल डाउन थ्योरी क्या चीज इग्नोर कर देती है, सोचिए मन में आंसर। जीडीपी का साइज तो बढ़ता है, मैंने आपको बताया था, लेकिन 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 इनइक्वालिटी बढ़ती जाती है। तो इसका आंसर सी है, इनकम डिस्ट्रीब्यूशन पे ध्यान नहीं देती ट्रिकल डाउन थ्योरी। समझ गए? तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। कैसी लगी आपको डिस्कशन, आप कमेंट बॉक्स में बताइए। मिलते हैं मंडे को फिर से एक नई डिस्कशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, बढ़िया से पढ़िए। Thank you, thank you very much for discussion.